फिल्म समीक्षा, एलियन रोमुलस फिल्म का परिचय और नया horror universe. Film Alien Romulus एक नई हॉरर यूनिवर्स की शुरुआत का संकेत देती है। यह फिल्म 2042 में सेट है, जब एलियंस एक स्पेसशिप में पहुंच चुके हैं और उनकी संख्या लगातार बढ़ रही है। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में आई पहली एलियन और उन्नीस सौ की एलियंस के बीच का कालखंड इस फिल्म के जरिए उजागर किया गया है। इस कहानी में एलियन हॉरर यूनिवर्स को नया दिशा मिल रहा है, जो शायद मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की तरह एक मल्टीवर्स की ओर इशारा कर रहा है। एक्समेन की एमसीयू में एंट्री के बाद जेनोमॉर्फ की संभावित एंट्री पर भी सवाल उठते हैं, हालांकि इस पर कोई निश्चितता नहीं है। एलियन रोमुलस का कहानी एक ग्रह पर सेट है, जहां सूरज का दिखना किसी जश्न से कम नहीं होता। मुख्य पात्र रेन, जिसे सूरज देखना अच्छा लगता है, का सबसे करीबी संबंध उसके रोबोट भाई एंडी से है। एंडी को रेन के माता-पिता ने एक सुरक्षा तंत्र के रूप में तैयार किया है। रेन और एंडी के साथ तीन अन्य युवा एक लावारिस स्पेसशिप को चुराने की योजना बनाते हैं, जिससे वे अपने घर वापस लौट सकें। फिल्म के माध्यम से एक दिलचस्प मिश्रण प्रस्तुत किया गया है, जहां मानवता और एलियन हॉरर का मिला-जुला स्वरूप देखने को मिलता है। एलियन रोमुलस अपने डार्क और हिंसात्मक दृश्यों के लिए जानी जाती है। फिल्म कॉरपोरेट दुनिया की स्वार्थी सोच और इंसानी जीवन की कीमत को उजागर करती है। यह फिल्म कमजोर दिल वालों के लिए नहीं है, क्योंकि इसमें गहरे डरावने और घिनौने दृश्य हैं। यह नई पीढ़ी के दर्शकों के लिए है, जो वीडियो गेम्स में हिंसा और कष्टकारी दृश्यों के आदी हो चुके हैं। अगर आप संवेदनशील हैं या ऐसे दृश्य देखकर विचलित हो जाते हैं, तो इस फिल्म को देखना आपके लिए उपयुक्त नहीं होगा। फिल्म का निर्देशन फेडे अल्वारेज ने किया है, जिन्होंने पहले एविल डेड और डोंट ब्रीद जैसी सफल हॉरर फिल्में निर्देशित की हैं। अल्वारेज ने एलियन रोमुलस में भी अपने पूर्ववर्ती कामों की परंपरा को बरकरार रखा है। फिल्म का क्लाइमेक्स और प्री क्लाइमेक्स दर्शकों को हिला देने वाले अनुभव से भरपूर हैं। फेडे ने इस चुनौतीपूर्ण फ्रेंचाइजी को रिब्यूट करने की जिम्मेदारी को बखूबी निभाया है, जिसने पिछली छह फिल्मों के उतार चढ़ाव को ध्यान में रखते हुए एक नया दृष्टिकोण पेश किया है। डिज्नी के हालिया वर्ष अच्छे नहीं रहे, लेकिन एलियन रोमुलस के बाद अगर Deadpool and Wolverine, Moana two और मुफासा जैसी आने वाली फिल्में सफल रहती हैं, तो डिज्नी का साल बेहतर हो सकता है।
एलियन रोमुलस का रिस्पॉन्स यह दिखाता है कि डिज्नी अभी भी अपने पुराने फ्रेंचाइजी को नई दिशा देने में सक्षम है। एलियन रोमुलस एक नई हॉरर यूनिवर्स की शुरुआत का स्पष्ट संकेत देती है। यह फिल्म भयावहता और विज्ञान कथा का एक मिश्रण प्रस्तुत करती है, जो दर्शकों को एक नई यात्रा पर ले जाती है। फेडे अल्वारेज का निर्देशन फिल्म को एक ठोस और इंटेंस अनुभव प्रदान करता है, हालांकि यह संवेदनशील दर्शकों के लिए उपयुक्त नहीं हो सकती। इस फिल्म की सफलता या असफलता आने वाले समय में डिज्नी के लिए महत्वपूर्ण हो।